दोस्तों, आज की इस वीडियो में LIC की पॉलिसी को पैन कार्ड से लिंक करना सीखेंगे। इसके लिए आपको मोबाइल या पीसी का यूज़ करना है। गूगल पर आके आपको LIC लिख के सर्च करना है। पहले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद आप LIC के ऑफिशियल वेबसाइट पे पहुंच जाएंगे। यहाँ पे लिंक का ऑप्शन मिल जाएगा, या तो ऑनलाइन सर्विसेज के अंदर या तो ऊपर ही। जैसे आप क्लिक करेंगे इस प्रकार का पेज खुलेगा। इसके बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको आपका डेट ऑफ बर्थ जो आपने पॉलिसी पे दी थी, mobile number, email ID, PAN card का डिटेल और नीचे आपको आपका पॉलिसी नंबर डालना है। अगर आपकी एक से ज़्यादा पॉलिसी है तो आप ऐड पॉलिसी पे क्लिक करके मल्टीपल पॉलिसीज़ को ऐड कर सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे किया है। इसके बाद जो नंबर आपने डाला था उसके ऊपर एक ओटीपी आएगा। आपको उस ओटीपी को जो है यहाँ पे डाल के सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओटीपी डाल के सबमिट पे क्लिक करेंगे तो आपका जो पॉलिसीज़ हैं, जो नंबर दिए थे, सारे लिंक हो जाएंगे। यहाँ पे तीन पॉलिसी लिंक हुई, एक इसलिए लिंक नहीं हुई है क्योंकि जो चौथी पॉलिसी है वो चाइल्ड पॉलिसी है। चाइल्ड पॉलिसी को आप अपने साथ लिंक नहीं कर सकते हैं। अब क्या ये Mandatory है? अभी फ़िलहाल ये Mandatory नहीं है, कोई ऐसा रूल रेगुलेशन नहीं आया, लेकिन बाद में जब आपका पॉलिसी मैच्योर हो जाएगा, हो सकता है उस टाइम पे आपको लिंक करने की ज़रूरत पड़े, तो आपकी इच्छा है, अगर आप लिंक करना चाहें तो कर सकते हैं, अगर आप ना नहीं करना चाहें तो ज़रूरी नहीं है। तो दोस्तों ओवरऑल ये थी वीडियो। अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेगा।